नमस्कार इंडिया नियूज 36 गड़ देखाए हैं आप में गरीमा श्रवास्तवार के साथ 36 गड़ में नकसलियों का आतंक बहुत ही पुराना है आये दिन नकसली हमले होते ही रहते हैं लेकिन एक हमला जो लोगों के जहन से कभी नहीं उतर पाया है वो है 25 मई का हमला 25 मई 2013 को नकसलियों की तरब से घात लगाकर किये गए हमले में कॉंग्रेस एक पीड़ी के नेताओं को समाप्त कर दिया था इस खटना में कॉंग्रेस के ततकालीन प्रदेश अध्यक शिनंद कुमाल पटेल उनके बेटे दिनेश पटेल पूर्वर केंद्रिय मंत्री विद्या चरण शुक्लिफ बस्तर टाइगर कहे जाने वाले पूर्वन नेता प्रतिपक्ष महेंद्र कर्मा कॉंग्रेसी नेता उडए मुद्लियार समेट कुल 32 लोगों के मौत हो गई थी तब से 25 मई को 36 कर कॉंग्रेस की तरफ से काला दिवस के रुप में मनाया जाता है खटना के 10 साल भी जाने के बाद ही मितिकों के परिजनों को अब तक जस्टिस नहीं मिला है इस खतना को लेकर समय समय पर सवाल भी उठते हो रहते हैं आज वही 25 मई है यानि की वही काला दिन दरसल 25 मई 2013 को सुक्मा में परिवर्तन यात्रा की सभा कर लोट रहे कांग्रेसियों के काफिले पर जीरम घाटी में शाम करीब साड़े चार बजे नकसलियों ने हमला किया था करीब 15 मिनट तक नकसलियों ने काफिले पर पहाड़ीयों के दोनों तरफ से गुरिया बरसानी शुरू कर दी इस समले में कई लोगों की मौके पर ही मौत हो गई थी हाज बात ये हैं कि नकसलियों ने घड़ना के वक्त सबसे पहले काफिले के जुस गाड़ी को बारूदी सुरंग विस्पोच कर उड़ाया था उस गाड़ी के अवशेस आज भी घड़नास्थल पर मौझूद है ये ब्लास्ट इतना जबर्दस था कि गाड़ी के पर खच्चे घटनास्थल से करीब 300 मीचर दूर तक के रहे थे नकसलियों ने काफिले पर ताबर तोर फाइरिंग के बाद सभी कॉंग्रेस के सभी नीताओं से सरेंडर करने को कहा काफिले में मौझूद कॉंग्रेस नीता और बस्ता चाइगर के नाम से मशूर महिंद्र कर्मा ने नकसलियों के सामने अपने दूरों हाथों को उठा कर सरेंडर कर दिया महिंद्र कर्मा ने अपने साथियों को नकसलियों से छोड़ देने की अपनी की लेकिन नकसलियों की कूरता के सामने उनकी एक फिना चली मुख्यमार्ग से करीब सौ मीटर की दूरी पर ले चाकर नकसलियों ने उनके शरीर पर सत्तर बार धारदार हत्यार से वारदात को अज़ाम दिया नकसलियों का खूनी खेल यहीं नहीं रुका महेंद्र कर्मा की हत्या करने के बाद नकसलियों ने कॉंग्रेस के ततकालीन प्रदेश सध्यक्ष नंदकुमार पतेल और उनके बड़े बेटे की भी गोली मार कर हत्या कर दी पत्यक शुदर्शियों के मुताविक नंद कुमार पटेल ने उनके बड़े बेटे दिरेश पटेल को रिखा करने की नकसलियों से गुहार लगाई तेके नकसलियों ने अपनी बरबरता का परिच्छे देते हुए उनके बेटे को भी मौत की घाट उदार दिया खटना के करीब 12 घंटे बीत जाने के बाद पुलस ने मुखे मार्ग से करीब 200 मीटर की दूरी पर नंद कुमार पटेल और उनके बेटे दोनों के ही शवों को बरामत किया श्वीरम घाटी नकसली हमले में 24 कॉंगरेसी नेदाओं और कारेकरताओं समी जवान और आम आदमी भी मारे गया थे श्वीरम घाटी में हुए नकसली हमले के बास और अक्षा के लिहाज से जगदल पुराने वाले मार्ग में घटनास्था से करीब 200 मीटर की दूरी पर CRPF कैम स्थापत किया गया ताकि श्वीरम घाटी से नकसली भै खत्म हो जाए खत्म की कुछ साल बाद श्वीरम घाटी की तस्मीर बदल गई और यहां नैशनल हाइवे का चौड़ी करण किया गया साथी सड़क पर सोलर स्ट्रीट लाइट भी लगाए गए वस्तर पुलिस ने साथ 2018 में श्वीरम घाटी को पूरी तरह से नकसल मुक्त होने का दावा क गया दस सालों से भले ही जीरम घाटी की तस्वीर बदल गई है लेकिन इस खटना को लेकर देश की सबसे बड़ी जाच एजनसी एन आई एच शपीस कड़ नियाइक जाच आयोग और साइटी स्पैशल इंवस्टिगेशन टीम समेथ तीन एजनसी खटना की जाच कर रही है आगे इहने आएक अब मिलेगा एंतजार में सभी हैं शपीस गड़ की सभी ख़बरों में बने रहने के लिए देखते रहें जैने उस शपीस कड़ थनेवार